जनपत पहराईट तैसील नानपारा के अधिवक्ता निठाना है तैसीलदार नानपारा को इस्थानन्तरल कराना है नानपारा का इस्थानन्तरल कराना है नानपारा नगर के सबसे पुरानी तैसील जिसमें तैसील नानपारा के उपर आरोप लगाया जा रहा है वो ब्रहष्टाचारी है और वो अनधिकारियों उनके सयोग में है लगभग 20 दिनों से नानपरा तैसिल में अधिवक्ताओं का धरना परदर्शन जारी है किन तो अभी तक किसी परकार की कोई आश्वासन वा कोई समस्या का समधान नहीं हुआ है नानपरा तैसिल के अधियच लेरंकार परसाच जैसवाल जी ने को बताया है कि तैसिलदार एक भष्टाचारी क्रमचारी है जो कि किर्शक को भी नहीं छोडते हैं सभी से को निचोडने का कार कर रहे हैं बंदक दाखिल खारिज आदी मामले में ब्रहष्टाचारी हो रही है साथी साथ सौरब श्रीवास्तो शपत अयुक्त मंत्री ने भी तैसिलदार नानपरा पर निशाना साथते हुए ब्रहष्टाचार बताया है महा मंत्री सचीव प्रेम कुमार तिरपाठी और उनके अन्य साथी विरेंद सिंग बीपी श्रीवास्तो वर्ष गोपाल जैसवाल मुबीन एमत रमेश कुमार सोनी नरेश चतरबुष श्रीवास्तो अधिवक्ता गर तैसिलदार नानपरा के भ्रहष्टाचारी बताते हु मुर्दाबाद के नारे लगाया और तैसिलदानपरा का इस्थांत्राण होने होना चाहिए जब तक इसका इस्थांत्राण नहीं होता तब तक हम लोग अपना कारेकाल नहीं करेंगे और यह परदर्शन करते रहें किसी तरह का किसी तरह से अधिवक्ता जितना भी अधिवक्तागर संतुष नहीं है तो जितने लोग ख़ले हैं सब लोग नाराज है ठीक एक बार तक कि इसका आसांत्राण नहीं होगा तब तक के दर्में हम लोग बेटे रहें ठीक जिए किसी तरह के अधिवक्ता नहीं होता है एक दो जाएगा नहीं हम लोग अपने अधांपन पर सठे रहें और जैसा कि आज यहां पर एटियम साब भी आए हैं कि अभी तक कोई आपकी समस्या का समाधान नहीं होगा तो आप लूंग जब तक अपने धरने पे ठटे रहेंगे जब लूंग जो हाथ उड़ा के बोल दीजिए एक बार साब लूंग सायोग में हैं ना पूराइब मैं इंट न सायोगह रुड़ाइब डिम्लाइब